गुद मॉरिंग सुडन्स आज मैं आपको श्री बंकिम चंद्र चाटर जी द्वारा रचित एक गीत जो की हमारे राश्र गीत के रुप में स्वीकृत है वंदे मातरम पर निर्थ्य सिखाऊंगी तो ये गीत के बोल हैं आप इसको लिख लिजिए वंदे मातरम सुजलाम सुफलाम मलयज़शीतलाम शस्यश्यामलाम मातरम वंदे मातरम तो ये आपने लिख लिया होगा तो चलते हैं इस गीत के बारे में मैं आपको बताती हूँ तो ये जो गीत है इसमें उन्होंने हमारी मातर भूमी की सुन्दरता की व्याख्या की है जिसमें उन्होंने कहा है कि हम मातरम हे मातर भूमी आपको नमन करते हैं आपके आगे नत्मस तक हो जाते हैं क्योंकि आप बहुत सुन्दर हैं आप शुद्ध मीठे जल से सीची हुई हैं पूरे धर्ती पर शुद्ध मीठा जल है और सुन्दर विभन्र प्रकार के फल हैं और उत्र दिशा से आने वाली शीतल हवाएं यहां चलती हैं और पूरी धर्ती जो है वो शश्य शामलाम यानि की हरी भरी हरे-भरे खेतों से लहला रही है और हरे-भरे पेड़ लताएं बहुत ही सुन्दर हैं तीक हैं और मा आपको हम नमन करते हैं नत्मस्तक होते हैं हम वन्दे करते हैं तो बच्चों इसमें धर्ती मा की सुन्दरता की व्याख्या की गई है, तो मैं इसके उपर आपको भी मिर्ता सिखाऊंगी तो आप तयार हो जईए। तो जो ये गीत है बच्चों इसमें शुरू में एक मुजिक है और क्योंकि ये गाने में हमने जो घीत है वो अमारी धर्ती की संदरता के उपर है तो उस म्यूजिक में मैं धर्ती की संदरता के बारे में दिखाऊंगी तो मैं आती हूँ यहां से हम एंटर करेंगे तरह इसमें हमको चक्र लेकर करना है तो ऐ, दो, सी, चार उसके बाद में धर्ती कितनी सुन्दर है यहां पर सुन्दर पेड है पेड कैसे बना रहे हैं हम ऐसे क्रॉस करके ऐसे बना रहे हैं और उसके सुन्दर सुन्दर फूल और फन लगेवे हैं और लताएं हैं यह लताएं लता है बेले और मीठा शुद्ध जल नदियों में बह रहा है और उत्तर से चलने वाली पवन है जो की बहुत शीतल है ठीक है आगे समझ में यहां तर बंदे मातरम उसमें बंदे मतलब हम नमस्कार कर रहे हैं मातरम आप तो अब म्यूजिक के साथ करेंगे ऑल मुझे साथ कर रहा है रहा है दो अ Sure Do अर लृम हम्द कर रहा है पाल म आप तो मंदे मातरं मंदे मातरं मंदे मातरं सुझना सुखना मर्जशी तला संसे शामना मातरं मंदे मातरं मंदे मातरं मंदे मातर प्रश्व प्रश्वेश झाल